Hey guys, welcome to my channel Teach to Learn. जैसा कि आपको पता है हमारी NCERT सीरीज़ चल रही है और उसी सीरीज़ में हमने चैप्टर नंबर 11 स्टार्ट किया है। And today we are going to continue our chapter, जिसमें हम कौन सा टॉपिक डिस्कस करेंगे, Sunlight जो है White होती है या फिर Coloured होती है। If you still not the watch the previous videos, you can check description box, link has been given. Okay, so let's start our chapter. जो आज का हमारा टॉपिक उसे स्टार्ट करते हैं। क्या आपने कभी rainbow स्काई में देखा है? अगर आपने मोस्ट ऑफ द टाइम्स अगर आपने उसे देखा होगा तो आपने ये ज़रूर नोटिस किया होगा कि ये कब हमें दिखाई देता है, जब भी बारिश हुई हो और बारिश के बाद, ऐसा नहीं है कि बारिश के बाद ये हमें दिख ही जाएगा, बारिश के बाद जो आकाश है, स्काई है, उसमें सन का भी उगना ज़रूरी होता है। इसीलिए आपने सुना होगा कि जब भी कभी बारिश होती है, अगर उसके बाद कभी धूप निकलती है, थोड़ी सी भी हल्की धूप होनी चाहिए, तब कहते हैं कि देखो शायद हमें दिखे कि rainbow निकला है, इंद्रधनुष निकला है जिसे हम कहते हैं। The rainbow is seen as a large arc in the sky with many colours. जैसे इन्होंने यहाँ फिगर में दिखाया हुआ है कि rainbow हमें कैसे दिखाई देता है, एक आर्क की तरह। अब मैथ में आपने आर्क पढ़ा होगा, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो अपनी आने वाली हायर क्लासेस में आप ज़रूर देखेंगे कि आर्क होता क्या है। आर्क बेसिकली इस तरह का ऐसे साइन होता है जैसे हमारी डी होती है, जिसको हम आ, किस लिए यूज़ करते हैं, एंगल्स वगैरह को मेज़र करने के लिए। उसी फॉर्म, उसी की शेप में हमें पूरे स्काई में ऐसे इस तरह दिख जाएगी कि rainbow ऐसे निकली हुई है। और उसमें कितने कलर्स होंगे आपने नोटिस किया होगा तो उसमें बहुत सारे कलर्स होते हैं, जैसे इस फिगर में भी हमें दिख रहा है बहुत सारे कलर्स हैं, पर इनको आइडेंटिफाई करना थोड़ा मुश्किल होता है। अगर हम इन्हें अच्छे से ऑब्जर्व करेंगे तो हमें दिखेगा कि इसमें सेवन कलर्स हैं, जो कौन-कौन से होते हैं, red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet. इसका एक शॉर्ट फॉर्म भी होती है जिसे हम क्या बोलते हैं, विब ग्योर। अब इसमें इन्होंने कलर्स कैसे लिखते लिखे हैं इस डायरेक्शन में, पहले रेड लिखा है, फिर ऑरेंज, फिर येलो, फिर ग्रीन, फिर ब्लू, फिर इंडिगो, फिर वॉयलेट। ये इसकी शॉर्ट फॉर्म है rainbow के कलर्स को याद करने की। इसकी शॉर्ट फॉर्म क्या है, विब ग्योर। इससे आप इस याद रख सकते हैं कि rainbow में कितने कलर्स होते हैं, सेवन, और उन कलर्स के नेम भी। तो अब यहाँ पे जो पहेली है क्या कह रही है कि इसका मतलब लाइट में ये सेवन कलर्स होते हैं। यस, अब क्योंकि सन की लाइट बेसिकली इसका जो प्रोसीजर होता है कि जो आकाश में हमें ये rainbow दिखाई कैसे दिया? जब बारिश हुई, बारिश के बाद हवा में कुछ ऐसे ड्रॉपलेट्स रहेंगे पानी के, क्योंकि बारिश हुई है, तो जब सन की क्या पड़ेगी, इसके ऊपर रे पड़ती है, जब थोड़ा सा सन निकलता है तो इसके ऊपर सन की रे पड़ेगी। तो ये आप हायर क्लासेस में पढ़ेंगे कि इसके अंदर क्या होती है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होती है, जिसके कारण अब लाइट पहले इसमें, इससे इसमें आई, जिसके कारण जो ये लाइट होती है इसी से ही रिफ्लेक्ट होकर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन करके हमें यहाँ पे rainbow दिखाई देता है। अगर आप इसे अभी पढ़ना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन इस वीडियो का लिंक दे दूंगी, आप उसे वहाँ से कवर कर सकते हैं कि कैसे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होती है। अब यहाँ पे हम आगे देखते हैं कि पहले ने क्या हमसे पूछा कि लाइट में ही सेवन कलर्स होते हैं, तो हाँ, लाइट में ही सेवन कलर्स होते हैं, क्योंकि अभी हमने देखा लाइट ड्रॉपलेट्स के ऊपर पड़ी उसके बाद ही rainbow बना, तो लाइट में तो सेवन कलर्स होंगे तभी तो वो रिफ्लेक्ट होने के बाद हमें दिखाई दे रहा है। तो इस तरह की चीज़ें आपने अपनी डेली लाइफ में ऑब्जर्व करी होंगी कि जो सोप बबल्स होते हैं उसमें भी हमें बहुत सारे कलरफुल कलर्स दिखाई देते हैं, या फिर जैसे इन्होंने यहाँ पे सीढ़ी दिखाई गई है, अगर इस सीढ़ी को भी हम सन की लाइट में रखेंगे तो उसमें यहाँ पे हमें दिख रहा है ना कितने सारे कलर्स दिखाई दे रहे हैं। तो अब इसी एक्सपीरियंस से क्या हम ये कह सकते हैं कि जो Sunlight है वो मिक्सचर है डिफरेंट गैसेस का? तो इस चीज़ को चलिए हम इन्वेस्टिगेट करते हैं इस एक्टिविटी के थ्रू। अब इस एक्टिविटी के लिए हमें क्या चाहिए, एक प्रिज्म चाहिए, ग्लास का प्रिज्म चाहिए, और हमने इसे क्या करना है, बिल्कुल ही अंधेरे कमरे में रख देना है। सिर्फ एक ऐसी जगह रखनी है जहाँ से सन की लाइट आ सके, बाकी पूरा का पूरा रूम डार्क होना चाहिए। और एक पोजीशन से यहाँ से क्या आ रही है, सन की लाइट आ रही है, तो हम क्या नो देखेंगे कि जो सन की लाइट जब इससे पास करी तो इस प्रिज्म से पास करने के बाद वो कितने कलर्स में यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो गई है, सेवन कलर्स में हमें जैसे कि यहाँ दिखाई दे रहा है। तो आप इस चीज़ को किसी वाइट शीट ऑफ पेपर पे देख सकते हैं या फिर किसी वाइट वॉल पे जब हम इस कलर को ऑब्जर्व करेंगे तो हमें दिखेगा कि ये जो कलर्स हैं बिल्कुल rainbow की तरह ही हैं, क्योंकि जैसे हमने देखा rainbow में भी क्या हमें यही यही कलर्स दिखाई दे रहे थे जब rainbow फॉर्म होती है। और जब हमने इस प्रिज्म से Sunlight को पास किया और जब हमने इसे एक वाइट पेपर या वाइट वॉल पे इसे ऑब्जर्व किया तो हमने क्या देखा, ये भी बिल्कुल किसकी तरह दिख रहा है, rainbow की तरह दिख रहा है। तो इस चीज़ से हमें ये पता चल रहा है कि जो Sunlight है, जो सन की लाइट है, देखने में तो वाइट है पर उसमें कितने कलर्स होते हैं, सेवन कलर्स होते हैं। The sunlight is said to be white light, उसे हम क्या कहते हैं, White लाइट कहते हैं।
इसका मतलब White लाइट कितने कलर्स से मिल, White लाइट में कितने कलर्स होते हैं? सेवन कलर्स। और इन कलर्स को आइडेंटिफाई करें, जैसे आप पहले ही हम आइडेंटिफाई कर चुके हैं कि कौन-कौन से कलर होते हैं, विबग्योर से आप लर्न कर सकते हैं। अब बार-बार बोलने का मेरा मकसद क्या है कि आपको ये कलर्स इसी तरह याद हो जाएं। Violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red, ये हैं सारे कलर्स जिसे आप अपनी नोटबुक पे नोट कर सकते हैं। तो अभी तो हमने कहा कि White लाइट में सेवन कलर्स हैं, तो इसका मतलब अगर हम सेवन कलर्स को मिक्स करें तो क्या वो दोबारा हमें White लाइट दे देगी? तो चलिए इसको भी ट्राई करते हैं हम एक एक्टिविटी से। जैसे कि यहाँ पे इन्होंने एक्टिविटी में 11.12 एक्टिविटी में हमें क्या कहा है, एक सर्कुलर कार्डबोर्ड डिस्क ले लेनी है, उसको सेवन पार्ट्स में डिवाइड कर देना है। इसके सेवन पार्ट्स में या तो क्या कर लें आप, कलर कर लें, पेंट कर लें सेवन rainbow कलर्स से, या फिर आप Coloured पेपर को पेस्ट कर लें इन जो सेवन सेगमेंट्स हमने बनाए हैं। उसके बाद स्मॉल होल कर लेना है उस डिस्क के बिल्कुल सेंटर में। Fix the disc loosely on the tip of the refill of a ball pen, ensure that the disc rotate freely. अब हमें क्या करना है, यहाँ पे देखो एक जो पेन है उसकी रिफिल लगा दी है और ऐसे लगाना है कि ये बिल्कुल आसानी से क्या कर सके, रोटेट कर सके। जैसे कि इस फिगर में हमें दिखाया हुआ है कि अगर ये आसानी से रोटेट करेगी तभी तो हमें पता चलेगा कि सेवन कलर्स को मिक्स करने से वो White कलर दोबारा बन रहा है या फिर नहीं। उसके बाद हमने इसे रोटेट कब करना है, डे लाइट में रोटेट करना है। जब ये बहुत ही ज़्यादा फास्ट रोटेट करेगी, जैसे कि यहाँ पे दिखा रहे हैं, तो इसके कलर्स मिक्स हो जाएंगे और डिस्क हमें वाइटिश दिखेगी, जैसे कि इस फिगर में हमें शो हो रहा है। अब इस तरह की डिस्क जिसमें सेवन कलर्स हों, और सेवन कलर्स कैसे, rainbow वाले, इस तरह की डिस्क का पॉपुलर नेम क्या है, न्यूटन डिस्क। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट बात है कि हाँ, इस तरह की डिस्क को जिसमें सेवन कलर्स हों rainbow वाले, तो उस तरह की डिस्क को क्या नाम है, न्यूटन डिस्क। अब यहाँ पे पहेली ने, यहाँ पे तो हमने क्या बनाया है, एक कार्डबोर्ड का सर्कुलर डिस्क बनाया है, और पहेली ने यहाँ पे क्या किया है, एक ब्रिलियंट आइडिया लगा के उसी डिस्क का क्या बना लिया है, एक टॉप बना लिया है, इसमें पेंसिल को इंसर्ट करके बिल्कुल इसके सेंटर में। अब ये लट्टू वगैरह तो आपने चलाया ही होगा, तो इसमें क्या करना है, डिस्क के बीच में पेंसिल लगा के बस इसके ऊपर वाले साइड को ऐसे घुमा कर छोड़ देना है। तो ये भी क्या करेगा, बहुत तेज़ घूमेगा, और जब बहुत तेज़ ये भी घूम रहा है, रोटेट कर रहा है, तो ये भी हमें किस कलर का दिखाई दे रहा है, बिल्कुल वाइटिश कलर का यहाँ पे हमें शो हो रहा है।
तो यहाँ पे फिनिश होता है हमारा ये जो चैप्टर नंबर इलेवन है लाइट। तो बेसिकली इसमें हमने क्या-क्या पढ़ा, चलिए उसका भी एक क्विक रिवीजन हम जल्दी-जल्दी कर लेते हैं। तो जो सबसे पहला हमारा टॉपिक था उसमें सबसे पहले हमने यही देखा था कि कैसे जो लाइट है एक स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है। नेक्स्ट हमने क्या देखा कि कोई भी पॉलिश्ड सरफेस या शाइनिंग सरफेस किसकी तरह एक्ट करती है, mirror की तरह, जिसमें हमने प्लेट और जो स्पून वगैरह की एग्जांपल थी वो तो चलो स्फेरिकल mirror में आ गई थी। जैसे प्लेट वगैरह ये सारी जो चीज़ें थी वो किसकी तरह एक्ट कर रही थी, एक mirror की तरह एक्ट कर रही थी। और ये दोनों पॉइंट तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो इमेज किस पे बने स्क्रीन पे उसको हम कैसी इमेज कहते हैं, रियल इमेज कहते हैं। और जो इमेज स्क्रीन पे ना बने उसको हम कैसी इमेज कहते हैं, वर्चुअल इमेज कहते हैं। जो प्लेन mirror है वो हमेशा कैसी इमेज बनाता है, हमने इसकी प्रॉपर्टीज़ देखी थी, जिसमें एक प्रॉपर्टी क्या थी कि इरेक्ट, ये इमेज सीधी बनाता है, इसकी इमेज वर्चुअल होती है, बिल्कुल सेम साइज़ की होती है जैसा ऑब्जेक्ट है, और बिल्कुल ही सेम डिस्टेंस पे बनती है behind the mirror as the object in front of it. मतलब कि जितनी दूर हम mirror से खड़े हैं उतनी ही दूर हमारी, उतनी ही दूर mirror के अंदर हमारी इमेज भी बनती है। तो ये सब क्या है, प्लेन mirror में जो इमेज बनती है उसकी प्रॉपर्टीज़ हैं। In an image formed by a mirror, और इसमें एक चीज़ डिफरेंट होती है जो क्या कि लेफ़्ट साइड हमारा क्या दिखता है, किसी भी ऑब्जेक्ट का राइट साइड दिखता है, और राइट साइड उस ऑब्जेक्ट का लेफ़्ट साइड बन जाता है इमेज में। नेक्स्ट हमने क्या पढ़े थे, स्फेरिकल मिरर्स देखे थे। स्फेरिकल मिरर्स की दो टाइप थी, कनकेव और कन्वेक्स। Concave mirror में कैसी इमेज बनती हैं, रियल और इन्वर्टेड इमेज भी बन जाती हैं। जब, अ, जब ऑब्जेक्ट हमने देखा था कि जो Concave mirror है इसके बारे में मैंने आपको एक वीडियो भी सुजेस्ट करी थी कि अगर आप बेसिकली जानना चाहते हैं कि किस किस पॉइंट पे हम ऑब्जेक्ट को रखें कि हमारी जो इमेज बन रही है वो छोटी बन रही है या बड़ी बन रही है, ये एक मैंने रे डायग्राम के थ्रू, जैसे मैंने यहाँ पे बनाई है, इस तरह रे डायग्राम के थ्रू मैंने एक वीडियो में अच्छे से बताया हुआ है। अब इस क्लास के लिए आपका बस इतना जानना ज़रूरी है कि Concave mirror में रियल और इन्वर्टेड इमेज बनती हैं जब तक जो हमारा ऑब्जेक्ट है mirror के बिल्कुल पास नहीं रखा जाता। अगर आप उसे देखना चाहते हैं तो मैं इस वीडियो में भी उसका लिंक डाल दूँगी, वो image formed by concave और convexmirror के नाम से वीडियो है, आप उसे विजिट कर सकते हैं। ये तो हो गया कि जब ऑब्जेक्ट बिल्कुल पास ना हो तब तक तो इमेज रियल और वर्चुअल इन्वर्टेड बनेगी। अगर ऑब्जेक्ट mirror के बिल्कुल क्लोज रखा गया है तो इमेज कैसी बनती है? वर्चुअल, इरेक्ट और मैग्नीफाइड, मतलब कि बड़ी बनती है। Convex mirror में कैसी इमेज बनती है? हमेशा चाहे किसी भी पॉइंट पर हो वो हमेशा इरेक्ट बनेगी, सी, मतलब सीधी बनेगी, वर्चुअल बनेगी और smaller in size than the object. Object से क्या बनेगी? छोटी बनेगी। अब आप यहाँ पे क्या नोटिस कर रहे हैं कि जहाँ पे भी इरेक्ट आ रहा है वहाँ पे वर्चुअल आ रहा है और जहाँ पे रियल आ रहा है वहाँ पे क्या आ रहा है? इन्वर्टेड आ रहा है। यहाँ पे भी रियल और इन्वर्टेड, यहाँ पे इरेक्ट और वर्चुअल। और हमने जब प्लेन mirror वाला देखा था तो उसमें क्या देखा था? इरेक्ट था और वर्चुअल था। तो इससे आप लगा सकते हैं अंदाज़ा कि जो इमेज स्क्रीन पे नहीं बन रही है, मतलब कि वर्चुअल है, वो हमेशा कैसी बनेगी? सीधी बनेगी। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं कनकेव और Convex Lenses के बारे में। जो Convex Lens है और ये जो concavemirror है, ये दोनों क्या है? आपस में बिल्कुल सेम है। जैसे इसमें रियल और इन्वर्टेड इमेज बन रही थी, बाकी पोजीशंस पे जब हम ऑब्जेक्ट को दूसरी पोजीशंस पे रख रहे थे, वैसे ही Convex mirror में भी रियल और इन्वर्टेड इमेज ही बनेगी जब तक हम उसे बिल्कुल mirror के क्लोज ना रखें और यहाँ पे जब तक हम बिल्कुल उसको लेंस के पास ना रखें। वहाँ पे भी mirror के पास रखने से इमेज वर्चुअल और इरेक्ट हो गई थी, यहाँ पे भी इमेज लेंस के पास रखने से वर्चुअल, इरेक्ट और मैग्नीफाइड, ये वहाँ भी हुई थी और ये यहाँ भी होगी। इसलिए मैंने आपको कहा था कि अगर आपको एक चीज़ मतलब mirror वाला या फिर लेंस वाला, इनमें से अगर आपको कोई एक चीज़ अच्छे से पता है तो आप दूसरी चीज़ को ईज़िली रिमेंबर, मतलब उसको याद रख सकते हैं। इसलिए हमने देखा था कि जब भी हम ऑब्जेक्ट को मैग्नीफाइड अगर हमें देखना चाहते हैं तो हम कौन सा लेंस यूज़ करते हैं? Convex Lens यूज़ करते हैं। और अगर आपसे पूछ लिया जाए mirror कौन सा यूज़ किया जाता है, जैसे देखा था हमने डेंटिस्ट वगैरह यूज़ करते हैं, तो concavemirror यूज़ किया जाता है वहाँ पे। नेक्स्ट, अब यहाँ पे जैसे Convex mirror है और ये Concave Lens है, ये दोनों आपस में सेम है, क्योंकि वहाँ पे भी इमेज किसी भी पोजीशन पे, ऑब्जेक्ट किसी भी पोजीशन पे रहे, इमेज हमेशा इरेक्ट, वर्चुअल और स्मॉलर इन साइज बनती है। वैसे यहाँ पे भी लेंस में भी ऑब्जेक्ट किसी भी पोजीशन पे रहे, इमेज हमेशा इरेक्ट, वर्चुअल और स्मॉलर ही बनेगी ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंगली। और ये टॉपिक तो हमने आज ही कवर किया है कि White लाइट में सेवन कलर्स होते हैं और जब हम सेवन कलर्स को दोबारा मिला दें तो वो वाइटिश कलर भी हमें देने लग जाती हैं। तो यहाँ पे पूरा फिनिश होता है हमारा ये चैप्टर नंबर इलेवन। I hope आपको ये पूरा चैप्टर अच्छे से समझ आ गया होगा। इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, because मुझे आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। अगर आप सपोर्ट करेंगे तो फिर बहुत अच्छा होगा।
और मेरा कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। ठीक है, तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपके जो भी डाउट हो, वैसे मैंने पूरा ट्राई किया है कि आपको कोई डाउट ना रहा हो, अगर फिर भी कोई भी डाउट है आप ईज़िली उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं डेफिनेटली उसे क्लियर करूँगी। Thanks for watching.